सब्सक्राइब कीजिए चैनल mechvidyarthi को और आने वाली न्यू वीडियोस की इंफॉर्मेशन के लिए बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए।
हेलो विद्यार्थियों, आज Machine design के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Gerber, Goodman and Soderberg method for cyclic loading. ये मेथड क्या है, ये कैसे काम करते हैं, इसको हम डिटेल में समझेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आगे आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो आगे इन मेथड्स को डिटेल में पढ़ने से पहले हमें ये पता करना है कि कॉम्बिनेशन ऑफ स्ट्रेस क्या है। तो जब भी किसी कंपोनेंट पर cyclic loading या फ्लक्चुएटिंग स्ट्रेस लगता है तो उसमें मीन स्ट्रेस और वेरिएबल स्ट्रेस होता है। सिग्मा एम मीन स्ट्रेस और सिग्मा बी वेरिएबल स्ट्रेस इस बात पर डिपेंड करते हैं कि कंपोनेंट पर जो फोर्स अप्लाई हो रही है उसकी मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू कितनी है। जब कंपोनेंट पर ये दोनों स्ट्रेस अप्लाई होते हैं तो उसमें फेलियर प्रोड्यूस होता है जो कि अलग-अलग पॉइंट पर होता है। तो ये जो स्ट्रेस है इनके डिफरेंट कॉम्बिनेशंस होते हैं और इन कॉम्बिनेशन ऑफ स्ट्रेस के लिए हम क्या करते हैं, अलग-अलग तरह के मेथड्स का यूज करते हैं और उनमें से जो तीन मेथड सबसे ज़्यादा यूज में लाए जाते हैं वो हैं Gerber method, Goodman method and Soderberg method, और इन्हीं को अब हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। तो पहला मेथड है Gerber method, जिसको हम gerber पैराबोला ही बोलते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास एक ग्राफ है जो कि बना हुआ है mean stress sigma M and variable stress sigma B के बीच में। अब Gerber method के अकॉर्डिंग इसमें एक ऐसा पैराबोला कर्व होता है जो कि बना हुआ है मटेरियल की इंड्योरेंस लिमिट सिग्मा ई और उसकी अल्टीमेट स्ट्रेंथ सिग्मा यू के बीच में। ये याद रखिएगा कि gerber पैराबोला बनता है sigma E and sigma U के बीच में और इसका हम जनरली यूज करते हैं डक्टाइल मटेरियल के लिए। तो ये पैराबोला किस तरह से प्लॉट हुआ, Gerber ने मटेरियल पर, कंपोनेंट पर कई सारे एक्सपेरिमेंट किए, उससे उसमें क्या वेरिएबल स्ट्रेस और मीन स्ट्रेस की अलग-अलग वैल्यूज मिली। अब लोडिंग कंडीशन के अंदर उसमें फेलियर भी हुआ, तो फेलियर को जब पॉइंट थे उनको यहाँ पर ग्राफ में जब प्लॉट किया गया मीन स्ट्रेस और वेरिएबल स्ट्रेस की वैल्यूज के साथ में, तो इसमें उसे कई सारे पॉइंट्स यहाँ पर मिले। तो उनको जोड़ते हुए उसने क्या किया, एक पैराबोला बना दिया। अब इस पैराबोला की एक कमी है कि ये जो फेलियर पॉइंट है वो इस पैराबोला के ऊपर भी है और पैराबोला के नीचे भी है, यानी कि जो कंपोनेंट है वो इस पैराबोला के आसपास फेल हो सकता है। यानी कि इस पैराबोला के जितने वो अंदर रहेगा उसके सेफ होने के उतने ज़्यादा चांसेस हैं और इसके वो जितनी पास जाता रहेगा उसके फेल होने के उतने ज़्यादा चांस बढ़ते जाएंगे। पर इसमें क्या हो रहा है, हमें करेक्ट एक इंफॉर्मेशन नहीं मिल पा रही है क्योंकि इसमें फेलियर पॉइंट काफ़ी ज़्यादा स्कैटर हैं, काफ़ी ज़्यादा फैले हुए हैं। तो इसकी कमी को दूर करने के लिए दो और मेथड लाए गए, उसको हम आगे पढ़ेंगे। अब इसका हम फॉर्मूला देख लेते हैं क्या होता है। तो Gerber method का फॉर्मूला होता है sigma M upon sigma U का whole square plus sigma B upon sigma E is equal to one, जहां पर सिग्मा एम है मीन स्ट्रेस, सिग्मा यू है अल्टीमेट स्ट्रेंथ, सिग्मा बी है variable stress and sigma E है कंपोनेंट की इंड्योरेंस लिमिट। अब यहाँ पर हमने फैक्टर ऑफ सेफ्टी को अभी कंसिडर नहीं किया है। अगर हम कंपोनेंट की फैक्टर ऑफ सेफ्टी को भी कंसीडर करेंगे तो फॉर्मूला चेंज हो जाएगा। उसमें हम नीचे एफ ओ से डिवाइड दे देंगे इस फॉर्मूले में, तो फॉर्मूला यहाँ पर आ जाएगा sigma M upon sigma U upon F O S का whole square plus sigma B upon sigma E upon F O S is equal to one. तो यहाँ एफ ओ एस बाहर आएगा तो एफ ओ एस का स्क्वायर हो जाएगा, ऊपर की तरफ यहाँ भी एफ ओ एस हो जाएगा। तो एक एफ ओ एस को हम यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके वन के नीचे ले आएंगे, तो फाइनल फॉर्मूला जो बनेगा वो आएगा sigma M upon sigma U का whole square into F O S plus sigma B upon sigma E is equal to one upon F O S. तो ये फॉर्मूला रहता है फैक्टर ऑफ सेफ्टी की कंडीशन में। नेक्स्ट मेथड है Goodman method, जिसको हम Goodman line method के नाम से भी जानते हैं। इस मेथड में हमें एक स्ट्रेट लाइन मिलती है जो कि बनी हुई है मटेरियल की इंड्योरेंस लिमिट सिग्मा ई और उसकी अल्टीमेट स्ट्रेंथ सिग्मा यू के बीच में। ये स्ट्रेट लाइन है, इसका यूज हम करते हैं डक्टाइल और ब्रिटल मटेरियल के लिए, और ये बेस्ड किसके ऊपर है, अल्टीमेट स्ट्रेंथ के ऊपर। जैसा कि gerber पैराबोला में हमें पैराबोला मिल रहा था, लेकिन इसमें जो फेलियर पॉइंट थे वो उसके ऊपर और नीचे दोनों थे। लेकिन जो Goodman line है उसमें हमें जो सेफ जोन रहता है वो इस लाइन के नीचे वाला जो जोन रहेगा ये सेफ जोन रहेगा, और इसके जो ऊपर रहेगा वो हमारा फेलियर जोन रहेगा। यानी कि अगर स्ट्रेस की वैल्यूज इसके अंदर रहेंगी तो जो मटेरियल है या कंपोनेंट है वो सेफ रहेगा, और अगर स्ट्रेस की वैल्यू इससे बाहर जाएंगी तो कंपोनेंट फेल हो सकता है। अब ये एक स्ट्रेट लाइन है, तो स्ट्रेट लाइन में हमने मान लिया कि यहाँ पर इसके कोऑर्डिनेट जो हैं वो होंगे जीरो कॉमा सिग्मा ई, और यहाँ पर जो कोऑर्डिनेट होंगे अल्टीमेट स्ट्रेंथ पर वो होंगे सिग्मा यू कॉमा जीरो। तो जो दोनों पॉइंट की जो लोकेशन मिली है उससे हम क्या निकालेंगे, इस लाइन की इक्वेशन को निकालेंगे। तो यहाँ पर क्या है, x इक्वल टू क्या है, क्योंकि x हमारा किससे नोट कर रहा है, सिग्मा m से, यहाँ पर y डिनोट कर रहा है सिग्मा v से, x1 है यहाँ पर sigma u and x2 है यहाँ पर जीरो एंड y1 है यहाँ पर जीरो एंड y2 है यहाँ पर सिग्मा e। तो Goodman line के ग्राफ को हम अलग से बना लेते हैं, और ये Goodman line बनी हुई है हमारी कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा सिग्मा ई यानी इंड्योरेंस लिमिट और सिग्मा यू कॉमा जीरो यानी कि जो मटेरियल के अल्टीमेट स्ट्रेंथ है उसके बीच में। तो लाइन ऑफ इक्वेशन होती है y one minus y one is equal to y two minus y one upon x two minus x one bracket x minus x one. अब वैल्यूज हम यहाँ पर पुट कर देंगे। Y यहाँ पर क्या डिनोट है, वो सिग्मा v से है, तो sigma v minus y one की वैल्यू यहाँ पर कितनी थी, zero is equal to y two जो था यहाँ पर वो क्या है आपका सिग्मा ई, और वाई वन कितना था जीरो, तो यहाँ होगा सिग्मा ई माइनस जीरो। फिर आते हैं x two minus x one पर, तो एक्स टू की वैल्यू यहाँ पर कितनी थी जीरो, और एक्स वन की जो वैल्यू है वो यहाँ पर है सिग्मा यू, तो यहाँ पर हो जाएगा जीरो माइनस सिग्मा यू। फिर x डिनोट हो रहा था आपका मीन स्ट्रेस सिग्मा एम से, तो यहाँ सिग्मा एम आ गया, और एक्स वन यहाँ पर कितना है सिग्मा यू, तो इसको सॉल्व किया तो ये आ जाएगा sigma V is equal to minus sigma E upon sigma U bracket sigma M minus sigma U. अब इसको हम अरेंज करके लिख सकते हैं। अगर हम सिग्मा ई को उधर ले जाएंगे तो ये आ जाएगा आपका sigma B upon sigma E is equal to minus का sigma M upon sigma U plus का sigma U upon sigma U. अब यहाँ से सिग्मा यू से सिग्मा यू कैंसिल आउट हो जाएगा तो वन बचेगा। तो इसको हम लिख सकते हैं, ये माइनस वाले को हम यहाँ ले जाएंगे तो ये आ जाएगा sigma B upon sigma E plus sigma M upon sigma U is equal to one. तो यही होती है आपकी गुडमैन इक्वेशन, यानी जो goodman line है, ये जो स्ट्रेट लाइन है, इसकी इक्वेशन यहाँ पर ऐसी बन के आएगी। अब अगर हम इसमें फैक्टर ऑफ सेफ्टी को कंसीडर करते हैं तो नीचे वाले स्टेप में हम एफ से डिवाइड करेंगे तो इक्वेशन बन जाएगी sigma M upon sigma U upon F S plus sigma B upon sigma E upon F O S is equal to one. तो एफ ओ एस यहाँ से भी ऊपर चला जाएगा, एफ ओ एस यहाँ से भी ऊपर चला जाएगा, तो यहाँ से फिर कॉमन लेके इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके हम यहाँ पर उसको नीचे ले जाएंगे वन के नीचे, तो आ जाएगा sigma M upon sigma U plus sigma V upon sigma E is equal to one upon F O S. और ये इक्वेशन रहती है जब हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी को goodman line की जो इक्वेशन है उसमें कंसीडर करेंगे। तो लास्ट मेथड है soderberg method, जिसको हम soderberg line से भी जानते हैं। ये जो स्ट्रेट लाइन है ये बनी होती है मटेरियल की endurance limit sigma E and material की जो यील्ड स्ट्रेंथ रहेगी सिग्मा वाई उसके बीच। ये ध्यान रखना है, goodman line जो इस समय हम पहले पढ़ी थी वो बनी थी sigma E and ultimate strength sigma U के बीच में, लेकिन जो soderberg method की अंदर हम कंसीडर करते हैं स्ट्रेट लाइन जिसको हम soderberg line बोल रहे हैं, वो बनी होती है आपकी मटेरियल की endurance limit sigma E and yield strength sigma Y के बीच में। यानी कि जो इसमें डिजाइन है वो किस पर बेस्ड होता है, वो मटेरियल के यील्ड स्ट्रेंथ पर बेस्ड होता है। और इसका हम जनरली यूज करते हैं डक्टाइल मटेरियल के लिए। अब इसमें भी क्या है, ये जो आपकी soderberg line है उससे ऊपर क्या रहेगा, आपका मटेरियल फेल हो सकता है, और इसके नीचे अगर स्ट्रेस की वैल्यू रहती है वेरिएबल और मीन स्ट्रेस की तो मटेरियल फेल नहीं होता है। अब इसमें हमने फिर से कोऑर्डिनेट मान लिए, जो ये वाला पॉइंट है इंडोरेंस लिमिट वाला उस पर कोऑर्डिनेट हो जाएंगे जीरो कॉमा सिग्मा ई, और जो यील्ड स्ट्रेंथ वाला पॉइंट है वहां पर हो जाएंगे coordinate sigma Y comma zero. तो यहाँ पर क्या हो गया, एक्स आपका सिग्मा एम, वाई हो गया आपका सिग्मा वी, एक्स वन है आपका sigma Y and Y one है आपका जीरो, एक्स टू है आपका जीरो एंड वाई टू है सिग्मा ई। तो हमने अलग से यहाँ पर soderberg line का ग्राफ बना दिया है। तो उसमें जो स्ट्रेट लाइन ये soderberg line है ये बनी हुई है जीरो कॉमा सिग्मा ई और सिग्मा वाई कॉमा जीरो के बीच में, यानी जो लाइन है उसके जो एंड पॉइंट है वो यहाँ पर ये दिए गए हैं। अब इस लाइन की हमें क्या निकालनी है, इक्वेशन निकालनी है। तो उसका फॉर्मूला होता है लाइन इक्वेशन का y minus y one is equal to y two minus y one upon x two minus x one bracket x minus x one. अब यहाँ पर जो वैल्यूज दी गई हैं वो हम पुट कर देते हैं। तो y यहाँ पर डिनोट हुआ था वेरिएबल स्ट्रेस सिग्मा v से, तो सिग्मा v, y1 है यहाँ पर जीरो तो sigma v minus zero, y two है यहाँ पर सिग्मा e एंड्योरेंस लिमिट और y1 है यहाँ पर जीरो तो sigma E minus zero, x two यहाँ पर जीरो है और x1 है यहाँ पर सिग्मा y तो zero minus sigma y, x denote हो रहा है मीन स्ट्रेस सिग्मा m से तो यहाँ सिग्मा m आ जाएगा और x1 है सिग्मा y। अब इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा sigma v is equal to minus का sigma E upon sigma y bracket sigma m minus sigma y। अब यहाँ पर सिग्मा ई को हम इधर ले जाएंगे तो sigma v upon sigma E, यहाँ से ब्रैकेट ओपन कर देंगे तो आ जाएगा माइनस का sigma m upon sigma y और sigma y upon sigma y। तो यहाँ से ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे तो यहाँ पर वन बचेगा और इस वाले माइनस स्टेप को हम इधर ले जाएंगे तो इक्वेशन बन जाएगी sigma v upon sigma E plus sigma m upon sigma y is equal to one. तो ये जो इक्वेशन होती है ये होती है जो इसमें हमें स्ट्रेट लाइन मिली है soderberg line, उसकी इक्वेशन। अब अगर इसमें हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी को कंसीडर करते हैं तो यहाँ फैक्टर ऑफ सेफ्टी से हम डिवाइड करेंगे तो यह आ जाएगा sigma m upon sigma y upon F O S plus sigma v upon sigma E upon F O S is equal to one. F O S यहाँ से ऊपर चला जाएगा, कॉमन लेंगे और यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करके वन के नीचे आ जाएगा तो इक्वेशन बन जाएगी sigma m upon sigma y plus sigma v upon sigma E is equal to one upon F O S. तो ये क्वेश्चन होती है जब हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी को कंसीडर करेंगे soderberg method के अंदर। तो आई होप आपको समझ में आ गए होंगे जो तीनों हमने मेथड पढ़े हैं, Gerber method, Goodman method and Soderberg method, ये किस किस के बीच में बने होते हैं और इनमें फॉर्मूला किस तरह से ड्राइव होता है। बेसिकली जो तीनों मेथड हैं उनका यूज हम कंपोनेंट की फेलियर कंडीशन को जानने के लिए करते हैं कि किस में वो फेल होंगे।
तो इस लेक्चर को मैं यहीं पर एंड करता हूं। आई होप आप सभी को ये लेक्चर पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इस लेक्चर वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी से मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं आपके लिए इस तरह के और लेक्चर लाता रहूं। Thank you.